कर्म। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, मंदा चंगा आपना आपे ही कीता पावना। कर्म जीव के कार्य करने की क्रिया का नाम है, अर्थात जो कुछ उसके द्वारा किया जाए उसे कर्म कहते हैं। रचनाकार ने कुछ ऐसा क्रम बनाया है कि कर्म प्राणी मात्र से हर समय चाहते या ना चाहते होते ही रहते हैं। जब तक सांस आते रहते हैं, दिल धड़कता ही रहता है। इसी प्रकार जब तक होश कायम रहेंगे, मन में संकल्प उठते जाएंगे और वह इंद्रियों से कुछ ना कुछ करवाता रहेगा। जीव का शरीर आत्मा के बल से चलता है, फिर भी उसकी ओर से कार्य करने का अधिकार मन को मिला हुआ है। मन के अपने कर्तव्य निभाने में बुद्धि सहायता देती है, पर बुद्धि द्वारा सलाह दिए जाने के बाद आखिरी फैसला मन के हाथ में रहता है। मुख्य रूप से हर कर्म किसी न किसी उद्देश्य से किया जाता है। वह शुभ भी हो सकता है और अशुभ भी। एक उदाहरण लें। जिंदगी जारी रखने के लिए पेट को आहार देना आवश्यक होता है। एक आदमी नेक कार्य करके अपना भोजन जुटाता है और उसको अपनी रसोई के एकांत में खाता है। दूसरा उसी तरह हक हलाल की कमाई करता है, पर उसे अपनी कमाई सारी रोटी खा लेना अच्छा नहीं लगता। वह उसका कुछ भाग किसी जरूरतमंद को भी खिलाता है। तीसरा पहले वालों के काम को मूर्खता मानकर पराए खाने पर हाथ साफ करता है और अपनी समझ में इसे सही कार्य मानता है। खाने का कर्म उन तीनों ने किया, पर कर्म की प्रकृति हर सूरत में अलग थी। हर कर्म में फल कर्म की प्रकृति के अनुसार लगता है। इसीलिए मनुष्य जीवन को कर्मों की खेती कहा जाता है। जेहा बीजै सो लुणै, कर्मा संदड़ा खेत। किसान अपनी भूमि में जो मन में आए बोले, पर उसे उसी बीज से पैदा हुई फसल काटनी पड़ेगी। अगर किसी ने अपने खेत में कांटेदार झाड़ी के बीज बिखेरे हों तो उसे कपास चुनने की आशा नहीं करनी चाहिए। यह सच्चाई अटल है, इसमें अदल बदल की कोई गुंजाइश नहीं। फिर भी संसार ऐसे मंद बुद्धि लोगों से भरा पड़ा है जो अंगूर खाने की इच्छा रखने पर भी बबूल के बीज अपने खेतों में बिखेरते हैं, रेशम पहनने की कामना रखते हैं, पर भेड़ों ऊंटों की ऊन के गोले बनाते रहते हैं। उनके विषय में ही फरीद साहिब कहते हैं, फरीदा लौड़े दाख बिजुरियां, किक्कर बीजै जट, हंडे उन कतायदा पैंधा लौड़े पट। इस विषय में गुरु अंगद साहिब का वाक्य है, बीजे बिख मंगे अमृत वेखो एह नियाओ। जिस प्रकार का कार्य किया जाता है उसी प्रकार का परिणाम निकलता है। यह कैसे हो सकता है कि हम आग खाएं और मुंह ना जले? जे वेहे कर्म कमावदा ते वेहे फलते, चब्बे तत्ता लोहसार विच संग है पलते। जो कुछ भी हम करते हैं उसके तिल तिल का हिसाब रखा जाता है। चित्रगुप्त प्रभु के हर क्षण के लेखाकार छोटे से छोटे कर्म को दर्ज करने से नहीं चूकते। घने अंधकार में सात पर्दों के पीछे कहीं भी किया गया कोई भी अपराध छिपा नहीं रहता, हमारे खाते में लिखा जाता है, क्योंकि देखने वाला जिससे हम पर्दा करते हैं हमारे अंदर बैठा सब कुछ देखता है। दिन रात कमायड़ो सो आयो माथै, जिस पास लुकाइंदड़ो सो वेखी साथै। संसार के किसी देश के कर्ता धर्ता, बादशाह या राष्ट्रपति के हुक्म के अधीन न्याय का कार्य उसके द्वारा नियुक्त किए गए न्यायाधीश करते हैं और न्यायाधीश के द्वारा सुनाए गए फैसले उसके अपने दिए हुए फैसले माने जाते हैं। इसी प्रकार परमेश्वर ने न्याय करने का कार्य धर्मराज को सौंप रखा है और उसे हिदायत दे रखी है कि वह सोच विचार कर सच्चा न्याय करे, ना किसी के प्रति पक्षपात करे और ना किसी के साथ ज्यादती। धर्म राय नो हुक्म है बै सच्चा धर्म विचार। इसलिए प्रभु की अदालत के निर्णयों में वास्तव में कोई हेरफेर नहीं होता। वहां ना कोई चकमा दे सकता है, ना छल कर सकता है। न्यायालय को बहकावे में डालने के लिए किसी का मुंह नहीं खुलता। क्या मुंह लै कीचै अरदास, पाप पुन्न दुई साखी पास। उसके आगे ना कोई शहंशाह, ना कोई अरबपति, ना ब्राह्मण, ना सैयद हिसाब चुकाने से बचकर निकल सकता है। सबना का दर लेखा होए, करनी बाजो तरे ना कोए। धर्मराज के कटघरे में कौन खड़े होते हैं? सब साकत लोग, दुराचारी, मंदकर्मी। दूजे पाए दुष्ट आत्मा, ओ तेरी सरकार।
इसके विपरीत जो परमेश्वर को प्यार करने वाले हैं, उनका आदर होता है। उनको सच्चे मार्ग पर डालने वाले सतगुरु धन्य हैं। अधिआत्मी हर गुण तास मन, जप है एक मुरार, तिन की सेवा धर्म राय करै, धन सवारण हार। परमात्मा के लेखे कई बार लंबे होते हैं। जरूरी नहीं कि कर्मों के सौदे का भुगतान खरबूजे, ककड़ी के हाथों हाथ बिक जाने जैसा हो। हाँ, मूल्य तुरंत संबंधित व्यक्ति के हिसाब में जुड़ जाता है। वसूली चाहे अगले जन्म में की जाए या उससे अगले जन्म में। जीव को लंबा समय बीत जाने के कारण याद नहीं रहता कि वह आज से पहले क्या कुछ कर चुका है। इसीलिए जब उसे अपने किए की सजा मिलती है तो वह परमेश्वर के न्याय के विरुद्ध शिकायतें करना शुरू कर देता है। संतानहीन स्त्री को सपने में भी ख्याल नहीं आता कि चार जन्म पहले उसने अपने जैसी किसी मां के लाल का गला दबा दिया था। लुटेरे के हाथों लूटे जाने वाला व्यक्ति यह नहीं जानता कि उसने पहले कभी उसकी धरोहर को हड़प लिया था। हर शिकायत करने वाला भूल जाता है कि दरगाह का न्याय करता कभी भूल नहीं करता। भुल्लण अंदर सबको अभुल गुरु करतार। और नहीं होत कछु दो बारा, करने हार ना भूलन हारा। धर्मराय को अपने हुक्म का पालन करवाने के लिए दूसरों की सहायता लेना जरूरी हो जाता है, इसलिए अपराधी का उन लोगों को कोसना व्यर्थ होता है। दद्दे दोष न देऊ किसै, दोष कर्मा आपणिया, जो मैं किया सो मैं पाया, दोष न दीजै अवर जना। किसी के खून में हाथ रंगने वाला हत्यारा बाद में हाथ बांधकर गिड़गिड़ाकर नहीं छूटता। उसके किए अनुसार जो अक्षर लिखा गया उसको मिटाने की किसी में ताकत नहीं। मन मूरख काहे बिल्लाइए, पूरब लिखे का लिखया पाइए। हवा मंद मंद चलती है और रेत के कुछ गिनती के कणों को दो कदम आगे फेंकती है। पानी की एक लहर आती है और अनेक कोनों वाले किसी पत्थर को रगड़कर आगे निकल जाती है। हवा के झोंके निरंतर बहते रहते हैं। पानी की तरंगें भी सदा उठती रहती हैं। समय पाकर रेत के गिनती के कण टीले का रूप धारण कर लेते हैं। कोनों वाला कंकर सब ओर से साफ सुथरा अंडा या गेंद दिखाई देने लगता है। इन झोंकों और तरंगों जैसा ही खेल कर्म खेलते रहते हैं। प्रत्येक किया हुआ कर्म अंतःकरण पर अपनी छाप छोड़ जाता है और यह छाप या लीक उस कर्म के बार बार दोहराए जाने पर गहरी होती चली जाती है। जिस प्रकार बैलगाड़ी का पहिया अपने आप पक्की मार्ग रेखा पर चलता जाता है, उसी प्रकार पिछले कर्मों से बने संस्कार, आदत और स्वभाव के कारण अगले कर्मों के लिए बड़े बलवान प्रेरणा स्रोत बन जाते हैं। अगर किसी कर्म की आदत ही पड़ जाए तो फिर वह होता ही रहेगा और फल भी पैदा करता जाएगा, अच्छा या बुरा जैसा भी कर्म हो। जिस लेख के अनुसार किसी को अपना जीवन जीना होता है, वह पिछले कर्मों के आधार पर ही लिखा जाता है। कर्मों का फल तो साथ जाता ही है, कर्मों की रगड़ के द्वारा उकेरे हुए संस्कार शरीर की तरह पीछे नहीं रह जाते, बल्कि अगले जन्म में भी अंग संग रहते हैं। कर्म करो, उनका फल भोगने के लिए जन्म लो। पिछले संस्कारों, रुचियों के कारण वही कर्म फिर दोहराओ और ताजे कर्मों की फसल काटने के लिए शरीर का नया चोला पहनो। इस प्रकार एक कुचक्र चलता रहता है जो कभी समाप्त नहीं होता। गुरु अंगद साहिब कहते हैं, नक नथ खसम हथ किरत तक्के दे, जहां दाने तहां खाने, नानका सच है। किसी एक जन्म से शुरू होने वाला जीवन कैसे चलेगा? इसके लिए विधाता का लिखा प्रारब्ध जीव के साथ आता है। उस लेख पर स्याही नहीं फिर सकती, उसकी बिंदी या मात्रा भी नहीं बदली जा सकती। लेख न मिटई हे सखी, जो लिखया करतार। जो दुख जो सुख जीव के हिस्से में पड़ते हैं वे भोगने आवश्यक हैं, पर ये लेख किसी जबरदस्ती या लिहाज का परिणाम नहीं होते। प्रारब्ध की कलम कर्मों की सीध में चलती है। हुक्मी उत्तम नीच, हुक्म लिख दुख सुख पाइए, और हुक्म चलाए आपणे, कर्मी वह कलाम। पहले के किए जिन कर्मों के बदले हम बीत रहे जीवन में सुख दुख भोगते हैं, उनको प्रारब्ध कहा जाता है। जो इस जन्म में किए जाते हैं उनको क्रियमान कर्म कहते हैं। क्रियमान कर्मों में से कुछ का भुगतान इसी जीवन में हो जाता है। जो उम्र पूरी होने पर बच जाते हैं वे पिछले अनेक जन्मों के इकट्ठे किए कर्मों की जमा या संचित कर्मों में जुड़ जाते हैं। फिर इन संचित कर्मों में से कुछ अच्छे और बुरे कर्मों को लेकर अगले जन्म का प्रारब्ध बना दिया जाता है। इस प्रकार जन्म मरण का एक अटूट सिलसिला चलता रहता है।
शुभ कर्मों के करने से सुख की, धन दौलत की, जमीन जायदाद की, स्वास्थ्य सुंदरता की, मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। कुछ समय के लिए स्वर्ग और बैकुंठ में वास भी मिल जाता है। इसके विपरीत मंद कर्मियों को अंग भंग, बीमारी, गरीबी, अनादर आदि दुख सहने पड़ते हैं। धर्म ग्रंथों में उनको यमराज के हाथों कष्ट मिलने का जिक्र भी आता है, जैसे करण करीम न जातो करता, तिल पीड़े ज्यों कहानियां। जब कोई कर्मचारी सेवा मुक्त होता है या इस्तीफा देता है तो उसे तब तक नौकरी से मुक्त नहीं किया जाता जब तक वह सब लेन देन का हिसाब नहीं चुका देता। इसी प्रकार जब तक जीव के एक एक कर्म का भुगतान ना हो जाए, उसे संसार से छुट्टी नहीं मिलती, मरकर भी नहीं। अपना हिसाब चुकाने के लिए उसे फिर यहां आना पड़ता है। किसी लंबी यात्रा के दौरान कहीं विश्राम घर में या होटल के कमरे में ठहर कर रात बिताने का अवसर मिल जाए तो भी वह राहत नहीं मिलती जो मंजिल पर पहुंचने पर मिलती है। अति पवित्र कर्म करके देव योनि को प्राप्त हुए लोग भी सफर की बेआरामी महसूस करते रहते हैं। यही सोचते रहते हैं कि फिर कब मनुष्य शरीर मिले और सही तरह की साधना करके माया के घेरे से बाहर निकलें। इस देही को सिमरह देव। जो कुछ धरती पर भोगना होता है उसके लिए तो यहां आना ही पड़ता है। स्वर्ग और नरक लेने के बाद भी किसी को संसार के माया जाल से छुट्टी नहीं मिलती। यह तो मानो एक दलदल है। नेक कदम और बुरे कदम उठाते हुए भी इसमें धंसते ही जाते हैं। हर एक कर्म का अपना फल है, भला या बुरा, और वह फल प्राप्त किया जाता है शरीर द्वारा। इस प्रकार शुभ कर्म भी अशुभ ही हो जाते हैं, क्योंकि वे जन्म मरण से छुटकारा नहीं होने देते। आत्मिक ज्योति के परमात्म ज्योति में मिलने के मार्ग में दीवार बनकर खड़े हो जाते हैं। इसलिए कहा गया है, अनेक कर्म किए बहु तेरे, जो कीजै सो बंधन पैरे। अच्छे से अच्छे कर्म भी आवागमन का चक्र बनाए रखने में बुरे कर्मों जैसे ही बुरे सिद्ध होते हैं। हत्या जैसे गंभीर अपराधों के लिए पकड़े गए खतरनाक कैदियों के हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां होती हैं, जो बहुत कसी हुई और भारी होती हैं और जो उन्हें न आसानी से उठने बैठने देती हैं, न चलने फिरने और न ही लेटने देती हैं।
बढ़िया श्रेणी के कैदी को हथकड़ी या बेड़ी नहीं लगती, बल्कि अच्छा खाना मिलता है। पढ़ने को समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, पुस्तकें और अन्य कई सुविधाएँ मिलती हैं, पर वह जेल की चार दीवारी से बाहर नहीं निकल सकता। इसलिए वह कर्म कैसे शुभ माना जाए जो कैद के समय को लंबा करने का प्रभाव रखे, अपने घर का दरवाजा तक ना दिखने दे। अनेक कर्म कर थाक्या पाई, फिर फिर बंधन पाए। अनगिनत लोग भूल और भ्रम में पड़े अपनी ओर से अच्छा ही अच्छा करते रहते हैं, तो भी उनके गले से जन्म मरण की जंजीर नहीं उतरती। शरीर के बंदी खाने से मुक्ति का हुक्म जारी नहीं होता। कर्म किए जाएँगे तो कपड़ा भी मिलता रहेगा, शरीर का जामा, कर्मी आवे कपड़ा। और मुसीबत यह है कि कर्मों से छुटकारा संभव नहीं। जब तक मन और इंद्रियाँ व्यस्त रहेंगी, कर्म होते चले जाएँगे। जब तक कोई मनुष्य जीवित है, उसे अपनी आजीविका तो चलाना ही है। सांस चलते रहने तक पेट को खाना मांगना है, और अगर कुछ और नहीं तो आहार के लिए कर्म करने ही पड़ते हैं। परायों के आसरे खाएगा तो भी सिर पर बोझ भारी होता जाएगा। जीव की इस समस्या का हल अपने अहम भाव से मुक्त होने पर होता है। एक है आप करावन हारा। जो कुछ किया जा रहा है प्रभु ही करा रहा है, इस विश्वास में जीने पर होता है। यदि वह आशा मनसा का त्याग करके अपने कर्तव्य निभाए और अपने लिए किसी फल की इच्छा ना करे, काहू फल की इच्छा नहीं बाछ है, तो उसे हो रहे कर्मों का फल नहीं भुगतना पड़ेगा। इससे यह ना समझ लिया जाए कि जीव के अपने करने से ही यह सब कुछ हो जाएगा। उसके अपने किए कर्मों के बदले तो शरीर ही मिलता है। मुक्ति परमेश्वर की दया से नसीब होती है। नदरी मोख द्वार, परमेश्वर दयालु होकर उसे गुरु से मिलाता है और गुरु इस कर्मों के कैदी की जंजीरें काट देता है। कहत नानक एह जियो करम बंद होई, बिन सतगुर पेटे मुकत न होई। गुरु शब्द की दात बख्शता है और उसके उपदेश पर किया अमल शिष्य को बुरे कर्मों से बचाकर रखता है। वह नए कर्ज इकट्ठे नहीं करता। प्रारब्ध कर्मों का फल अच्छा भी और बुरा भी वह कर्ता का भाड़ा मानकर खुशी खुशी भोग लेता है। उसके संचित कर्म शब्द की कमाई से खत्म हो जाते हैं, चाहे वे कितने ही हों।
गुर का सबद काटै कोट करम। जैसे लकड़ी के चाहे ढेरों के ढेर हों, आग की चिंगारी लगाते ही मिनटों में जल जाते हैं, वैसे ही सतगुरु की छत्र छाया में जीव बड़े से बड़े पापों से मुक्त हो जाता है। आन आन समधा बहु कीनी, पल बैसंतर पसम करीजै, महा उग्र पाप साकत नर कीने, मिल साधु लूकी दीजै। फिर चूका भारा करम का होए निह कर्मा, सागर ते कंढे चढ़े गुर कीने धर्मा। कर्म। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, जब एह जानै मैं किछ करता, तब लग गर्भ जोन मह फिरता। और कर्म करत होवे निह कर्म, तिस बैसनों का निर्मल धर्म, काहू फल की इच्छा नहीं बाछै, केवल भगत कीर्तन संग राचै। फिर अंतर बह के कर्म कमावै, सो चहुकुंडी जानिए। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, फल ते वे हो पाइए, जे वे ही कार कमाइए। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, भ्रम पौ काट किए नेह केवल, जब ते हौमे मारी, जन्म मरण को चूको सहसा, साध संगत दरसारी। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, अग्गै करनी कीरत वाचिए, बै लेखा कर समझाया, थाओ न होवी पौदई, हुण सुनिए क्या रुआया। कबीर साहिब फरमाते हैं, कबीर जेते पाप किए, राखे तले दुराए, परगट भय निदान सब, जब पूछे धर्म राय। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, अनिक कर्म कर थाक्या भाई, फिर फिर बंधन पाए। रामानंद जी फरमाते हैं, गुर का सबद काटै कोट करम। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, पाप करेंदड़ सर पर मुट्ठे, अजराइल फड़े फड़ कुट्ठे, दोजक पाए सिरजन हारे, लेखा मंगे बाणियां। संग न कोई भया बेबा, माल जोबन धन छोड़ वंजेसा, करण करीम न जातो करता, तिल पीड़े ज्यों कहानियां। खुस खुस लैंदा वसत पराई, वेखै सुने तेरे नाल खुदाई। दुनिया लब पईਆਂ खात अंदर, अगली गल न जाणिया। जम जम मरै मरै फिर जम्मै, बहुत सजाए पया देस लम्मै। जिन कीता तिसे न जानी, अंधा तां दुख सहे प्राणियां।
गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, जैसा करे सो तैसा पावै, आप बीज आप ही खावै। और मंदा चंगा आपणा आपे ही कीता पावना। तथा सबना का दर लेखा होए, करनी बाझों तरे न कोए। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, दोष न दीजै काहू लोग, जो कमावन सोई भोग। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, लेख न मिटई पुरब कमाया, क्या जाना क्या होसी। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, जो तुर लिखिया सो कर्म कमाया, कोई न मेटै तुर फुरमाया। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, कुंट चार देह दिस भ्रमै, करम किरत की रेख, सूख दुख मुकत जोन, नानक लिखियो लेख। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, खंडे धार गली अत भीड़ी, लेखा लीजै तिल ज्यों पीड़ी। और मागर मच्छ फहाइए, कुंडी जाल वताए, दुर्मत फाथा फाइए, फिर फिर पछुताए। जम्मण मरण न सुझई, किरत न मेटिया जाए। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, सो निहकर्मी जो सबद बिचारे। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, जेहा बीजै सो लुणै, कर्मा संदड़ा खेत।